गुड मॉर्नेंग एब्रीवान, मॉय आजी एकोन वीडियोद क्लास टेइन और फास्ट फ्लाइट इंग्राजी की टाप खोनार पडा, सेगेंड चैप्टर नेलसल मेंडिला, लोग वाक्टु फीडम, एकोन चैप्टर और टेक्ट्वेल क्वेशन आ अंसर, और लोगोटे क कोई मॉय आटिया, क्वेशन आंसर ले आगोवाई गोशू, तुमा लोगे जास्ट मनो जोगरी हुने भूला सेश्टा कोरी बाँ Question No.1, Where did the ceremony take place? That means ceremony खन कोड हंगोटी तो होशिल बा पता होशिल, पिसर क्वेशन कीनी होल, Can you name any public buildings in India that are made of sandstone? Sandstone means, डांगर डांगर पाथर बा, हिलर कोटा कोवाई शे, तो एक क्वेशन तो मिनिंग कीनी होल जे, तुमा लोगे भारत अथ्थ का पाबलिक बिल्दिंग और नाम कोब पारिवाने, जीबोर Sandstone रे निर्मीट, तो एटिया माई क्वेशन आंसर ले आगोवाई गोशू, या लिखा अशे, दी सेरेमनी तेक प्लेस, ताटमीज, सेरेमनी कान हंगोटी तो होशिल बा, पाता होशिल, इन दी लाबली Sandstone Ampityator, ताटमीज, लाबली खोबे भालोगा Sandstone अरताद, डांगर डांगर पाथर बा, हिलरे निर्मीट, अपिटीय तो है सेरेमनी तो हंगोटी सेरेमनी हंगोटी तो है सेरेमनी तो होशिल, एति आमाई पिशार क्वेशन आँसार लागवाए गोशू, यह लिखा आशे, इन इंडिया, देट मीज, भारोटाद, दी रेटफोर्ट, जामा मस्जीट, एन दी परलियामेंट हाउस आर मेट अप सेरेमनी तो है सेरेमार भा 2. Can you say how 10 May is an autumn day in South Africa? That means, यह कवा है से तमालो के कबो परिवने से, South Africa त में महा दातारिका किया autumn day बुले कवा है? I move to the answer to the question, the South African people were under the White Supremacy for about 300 years, for about 300 years means प्राय तीनी हो बसार धरी, तो यह कवा है से जी South African people और ताथ South Africa ठका जनो हादन हकल कियो इसे ल, under the White Supremacy, that means, बगरोंगर मनु हकलर अधिबत्त दाशेल किमान बसार धरी, प्राय तीनी हो बसार धरी, तार बिशाट कुवा है से, but किन्टु, लेटर केम South Africa's first democratic non-racial government, किन्टु लाहे लाहे पिशट की हल, South Africa देखन नोटून सर्कर गोट 10 में वस्टी इनाग्रेक्षन सर्योमनी अब दे गोबर्मेंठ तो यहाट कुवा है सर्का कन गोटित में पिशबागे दाशेल किन्टु दाता है कटून में महार डाता है कट, इन विश्टोन सर्कर निलसल मैं दे प्रेजिदेंट, अरो सिकर चर्कर प्रेजिदेंट कोने शो हे बावे हे तेन में इस चंसिड़ाइज एस अ अटम्डे इन सौद अप्रिका, हे बावे हे सौद अटम्डे आप्रिकात में महः दौत रिक अटम्डे बुले बीविल सना करा है। Qeestion no.3, at the beginning of his speech, Mandela mentions an extraordinary human disaster, what does he mean by this? तो याट को आशे जे, Mandela टेकेटर इस पीचर पोटम भागो ते, टेकेटे कोईशे जे, an extraordinary human disaster, तो an extraordinary human disaster एकिने दी, Mandela की कबो विशारे से? पिसो देटा question दिया हाशे, what is the glorious human achievement he speaks of at the end? आशे टेकेटर इस पीचर हेखर भागो तेकेटे कोईशे जे, glorious human achievement, तो एकिने दी, Mandela की कबो विशारे से? एकिने हाल question और मिनिंखी नी, एकिने माई answer ले आगवाए गोईशू? इस सद अफरिकन पीपल had been under the white supremacy for decades, तो येट कोईशे जे साद अफरिकर मानु हकोले, white मानु हकोलोड ओडिनार बहु बशार धोरी आशेल, they were tortured at random by the whites, at random हब दोर्थो अशे बिना उद्देशे, तो अरो येट येट दे काग बुझो हाईशे, दे means येद साद अफरिकर मा बाई एक्स्टारणीनरी हुमन्डीस्टार, मेंडेला means that torture and humiliation experienced by दिस आप्रिकन people from the whites for more than 300 years. मैं हेख़ एर हब दो लिखानाई तुमालो के लिखिलोबा तो यार अमी की बुचा पालू जे बाई एन एक्स्टा ओर्डिनारी हुमन डिजस्टर एखिने दी मेंडेला कबो बिशार इसे जे साथ प्रिकार मानु होको ले वाइट होको ले करा तर्शार आरू हिमिलेशन धा तो यार अमी की बुचा पालू जे ग्लोरियास हिमान अचेब्मेंट एक्षिने दी मेंडेला कबो बिशार इसे जे साथ अप्रिकार मानु होको ले बहु बसो दोरी हंगराम कोरार पिसोडेख ही अटे पोलिटिकल फीडम अटाथ राशनोतिक गटो हवे हादिन अटा तो यार बुचो हाईसे जे मेंडेला की होर बाबे इंटरनेशनल लीडर होको लग धन्नो बाद जोनाईसे एटिया मैं कुवाशन आ अंसर लो आगवाए गोईसु निल्सल मेंडेला थैंक्स दी इंटरनेशनल लीडर्स फर कमिंग तु दा कांट्री और तु पे देर रिस्पेक्ट दु नुलिव फर्म गवर्मेंट बिपोर दी इंटागरेशन सेरिमोनी तो यदा मी की बुजा पालू जे निल्सल मेंडेला थैंक्स दुटा बिखोए है इंटरनेशनल लीडर्स हकोलाग धन्यवाद जनाईसे सेट आउट हब दोत अर्थो एसे इस्थापन करा एंडेल खब दोत अर्थो एसे आदर हो तो येदा मी बुजा पालू जे मेंडेला ए साद अप्रिकर भोविस्वतर बबे की आदर हो इस्थापन करिशे आउट होल निल्सन मेंडेला हैड होप्स पर द ब्राइट फूचर अप्रिकर येदा मेंडेलार साद अप्रिकर और भाल एटा भोविस्वतर अखा हासिल तो की होर परा हादिन नता दिवा परे हेखेनी टेकेटर आखा बा आदर हो आसिल जेने क्वा लाइक पोभार्टी, डेप्रिवियेशन, सपारिंग, जेंडर और डिस्क्रिमिनेशन तो एबुरो पड़ा जाते साधप्रिकार मानु हकले हादिन नाता लाप करे हेखी ने असिल तेके तो आदर खो question number 6, what do the military general do? that means military general हकोले की करे? next, how has their attitude changed and why? अरो ही अतर attitude खेने कोई पोरिबाटन होई से? question answer की ने होल, the military general saluted Nelson Mandela, that means military general हकोले Mandela का salute कोरी सिल and placed their loyalty अरो ही अतर loyalty खेने तेके तो आदर खोर पुर्टिक गा होरो ब्राकी सिल next question answer की ने होल, the same, Nelson Mandela would not have been saluted if it had been some years ago, they would have arrested him that means आमी याद की बुजा पालू? जे, जोदी आमी केवा बसमान आगलोई जाओ तेने होले बुजवा पारिम जे, military general हकोले तेके तोग salute नो कोले हे तेन, तार बोड़ी बते तेके तोग, arrest कोले हे तेन, बाट की नाओ एतिया, Mandela become their president and so their attitude has changed due to their personal gain, personal gain means बेक्टी गठो लाव, तो येदा मी की बुजा पालू? किन्टो एतिया, Mandela जेटो तेके तर, भा ही अटर की हल, president हल, अरो ही अटर बेक्टी गठो लाव और भाबे हे एतिया, ही अटर ही अटर एतिटीट की नी change कोरी से question number seven why were two national anthems sung तो याट कोवाँ से जे कियो दुखन राश्टियों होंगेट गोवाँ होई सिल एटी आमे question answer लागवाई गोई सु two national anthems were sung on the inauguration day as there were two major race in South Africa the white and the black तो याट कोवाँ से जे दुखन राश्टियों होंगेट गोवाँ होई सिल कारण South Africa जे तो दुखन मेजर race जाटी जे जाती जे अटा होल the white and the black अरो अंती होल black as the government was democratic and nonracial अरो जे तो government अटा स्वाटर कार खन होल गोवाँ तो जाती होल so गोटी के on the inauguration day all the people sang both the national anthems to symbolize equality between the two races हे काने हे दुखन जाती मेजर एकोटा डिकुवाबल गोई Dutashto होंगे ताद गोवाईसल question number eight how does Mandela describe the systems of government in his country first number of dhyaa se in the first decade and second number of dhyaa se in the final decade of the 20th century तो या देखिनी बुजी पुआ गोल जे first decade आरू 20th century final decade तोथ Mandela केने कोई निजर देखर स्वार कार और system तो बनना कोरी से या तो या माय आंसार लो आगोवाई गोईसू number one of dhyaa se in the first decade that means first decade तोथ Mandela केने कोई निजर देखर स्वार कार और system तो बनना कोरी से या ताके ही लिखा आसे in the first decade of 20th century the white-skinned people fostered system of racial domination against the dark-skinned people तो या एकेड या एसपास्टो होल जे 20th century पोटम decade तोथ white-skinned manu होकले black-skinned manu होकले against तोथ जाती बा बार्णो बाढ़ धर्मो गटा बोह होमा सिस्टी गोरी सिल second तो याट कोई आसे in the final decade of the 20th century in the final decade of the 20th century that means 20th century final decade तोथ the system had been overturn forever forever means zero color बाबे the system had been overturn forever की system मोगटा कोई आसे याट जे white और black और माज़ जीखिने जाती गटो बाढ़ बार्णो गटो बोह हम्मो आसे याटू system मोगटा कोई आसे this system मेटी हमपुन रुपे zero color बाबे 9 होआ होई गोल and replaced by one that recognized the rights and freedoms of all people regardless of the color of their skin और लगटे कोई आसे ही अटर माज़ जीखिने इसकी नर माज़ प्रोभेट बाब भेटा सिल हेकिनी हमपुन रुपे नो होआ होई गोल और लगटे black होकोले ही अटर ओधिकार और राइट्स और फ्रीडम हादिन नाटा अरज़न बापाबलोयो होकोम होई पोडिल क्वेस्टन नम्बो नाइन मेंडेला मते कारेश माने की होई अंसर चू होल चू मेंडेला कारेश डास नोट मीन अपसेंस और फियर फियर मीन्स भॉय तो तिकेटर मते कारेश के टिया भॉयोर अनुपूस्टितिक नो बुजाए तेने होले की बुजाए तेने होल मेंडेला मते कारेश अर्थ एटिया मैं क्वेशन नाबर टेन लो आगवाई गोई सु विच डास ही थिंग इस नाचरल टू लाव और टू हेट तो येट कुवाँसे जे मेंडेला कोंटोक नेचरल बुली कोई से तू लाव और ने टू हेट कोणाटोक नेचरल बुली कोई से आंसर टू होल मेंडेला थिंग्स तू लाव इस नाचरल तो मेंडेला भावे जे नाचरल होल प्राकिति होल तू लाव और टू है मेंडेला नेचरल बुली कोई से तू याट कोवा से जे मेंडेला की दूठा कोट्रब याट उल्ले कोरी से आंसर टू होल टूआणज मीन्स डूल ओबलीकेशन टूकेतर मते होल टूइल ओबलीकेशन अर्था डूल ओबलीकेशन Every man in the society has two in obligations. तेकेटर मते पुटिजन मानूर, हमाज अठका पुटिजन मानूर दुटा कोई डाइट अबा कट्वब अशे. The first one is the obligations to his family, to his parents, to his wife and children. तो तेकेटर मते पुटम obligation अठार पुटम कट्वब अठका होल to his family. तेकेटर निजवर फेमिली पुटिजन पुटिजन कट्वब अठका होल to his parents, to his wife and children, to his wife and children. निजवर देख और निजवर दिखो ठोका जाती धर्म बर्नों हकोलो बर पूती ठोका कत्रबाव दायटोग तेके टेके टे सेकेंड अबलिगीशन बुली कोई से Question number 12. What did being free mean to Mandela as a boy and as a student? तो याट कोई से जे Mandela मते एजन साट्रो हिसा पे आरो एजन लडा है सा पे पोगा फ्रीडम तो की होई? How does he contrast this transitory freedom with the basic and honorable freedoms? Contrast हब दो तो अर्थ होई से बोईखम मों देखुवा बापाथा को देखुवा तो याट कारमा जाट बोईखम मों देखुवार कोटा कोई से transitory freedom से लगाट basic and honorable freedom कोटा कोई से तो मोय त्या question आ अंसर लागवाए कुशू By being free as a boy, Mandela means to be free to wander, to swim, to run and to ride bulls तो याट कोई से जे Mandela एजन लडा है सापे पोगा freedom तो एने कोई बनना कोई से तो बी free to wander, that means एजन लडा है सापे टेके टेके टे जीको नो ठागाट घुरी फुरीबा पारे एने कोई freedom ठका हुशीट, to swim, हाटो रा freedom पुआ हुशीट, to run and to ride bulls एजन लडा है से लागवा हुशीट बाट, as a student, he meant to be free to stay out at night and to study wherever he lived आँ ठेके टे एजन साट्रो है सापे पुआ freedom अगेने कोई बनना कोई से सेगेंड कोईशन आ अंसर ले मोँ आगवाए गोई शू यह लिखा हासे बाट, किन्टू, ठेके टेके टे एने कोई कोई से with the passing of time, that means, हमार होताथ, he learned, ठेके टेके टे, हीकिसील जे the transitory freedoms were an illusion, that means, transitory freedoms जीबराशे हैवार जास्ट illusion अगार्टाथ, भ्रम हे मत्र, he contrast, ठेके टे, बाट, हमार देखवाई से he said that the basic and honorable freedom enable the people to live with dignity and self-respect this is the last question question number 13 does mandala think the oppressor is free now i move to the answer to the question no no why mandala does not think that the oppressor is free mandala oppressor is free because karen a man who takes away another man's freedom is a prisoner of hatred prisoner of hatred means घिनार पात्रो तो टेकेटे कोशे जे एजन मानु हे जोदी आन जन मानु अर हादिन नता कोरिया निये तेने हले तेनुको आ मानु हो खदाए घिनार पात्रो बुले बीविशोना करा होई he locked behind the bars of prejudice and narrow-minded आरो तेनुको आ बेक्तिक narrow-minded बुली बीविशोना करा होई दियर स्टुडेंट, क्वेशना आंसार होँ माई यादे हम अप्ट कोए दिलू तुमा लोकार खुबीदार बाबे माई क्वेशना आंसार होँ होँ एखन पेडियो फाइल बनाई दिसू और फाइल खन लिंक मोई डेस्क्रिप्चन और दिदिसू तुमा लोके टार परा डाउनलोड कोई लभव पाईबा जोदी तुमा लोकार वीडियो खन परा कुनो उपकार होईसे बुली तुमा लोके भाबा तेने होले निस्सों लाइक, शेर और सास्क्राइब कोरे बोले ना पहरिवा डे तेने होले आजी लोके एखन ये धोईन्यों बाद, have a good day, thank you